हेलो दोस्तो मैं विने कुमार आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ UPSC परिक्षा ओनलाइन क्लासिस में दोस्तो आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ इस वीडियो में परिसंचन तंत्र के बारे में दोस्तो बहुत इंपॉर्डन टॉपिक है हमारा यह और यहां से अक्सर एक्जाम में कोशन्स पूछे जाते हैं इसलिए मैं आपको इस टॉपिक लेक्ष वीडियो में और बहुत अच्छे से हम इसको कवर करेंगे और तीन पार्ट्स में हम इस टॉपिक को पढ़ने वाले हैं आज इस वीडियो में मैं आपको परिसंचन तंत्र के बारे में थोड़ा सा समझाओंगा तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तो मानव और अन्य कशेरुकी प्राणी जो भी आपकी जटल सनरशना वाले प्राणी होते हैं उनको हम कशेरुकी प्राणी बोलते हैं और इनकी दिखे खास्यत यह होते हैं कि जो भी कशेरुकी प्राणी होते हैं इनके पास रीड की हड़ी पाई जाती है इनको हम इस्तंदारी भी कह सकते हैं अंडे ना देने वाले प्राणी जो डाइरेक्ट बच्चों को जनम देते हैं उनको हम कशेरुकी प्राणी कहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान लखिएगा मानव और अनकशेरुकी प्राणीयों में शरीर के बिभिन पोशक पदार्तों को एक स्थान से दूसरे स्थान पर आवगमन के लिए एक सूविक्सित समू पाया जाता है जिसको नाम दिया गया परिसंचन तंद्र देखिए यहां पर देखिए इन प्राणीयों को परिसंचन तंद्र की अवशकता क्यों पड़ी देखिए कोई भी जैसे मानव की बात करें मानव जो होता है उसको भी देखिए पोशक पदार्त जो है पूरे शरीर में पहुचाने के लिए एक पूरा सा स्ट्रक्चर चाहि इन सभी पदार्तों को शरीर में एक हिस्ते से दूसरे हिस्ते तक पहुचाना मतलब एक अंग से दूसरे अंग तक पहुचाना और सबकुछ एक्दम सुविक्सित तरीके से होता है आपके शरीर के अंदर ऐसा होता है और आपको पता भी नहीं चलता और बिना किसी कश्ट स सब कुछ हो जाता है एक दिन में जो आपका जो डेली का रूटीन होता है यहां पर इस सब परिसंचनन तंत्र के बज़े से ही होता है दोस्तों आगे अगर हम इसमें बात करें तो दिखे कुछ ऐसे अपवाद भी होते हैं जो आकशेरुकी जीवों में भी पाई जाते हैं मतलब मैंने अभी आपको बताई कि कशेरुकी जीव नॉर्मली इसमें पाए जाते हैं जबकि आ कशेरुकी प्राणी भी कुछ अपवाद सुरूप इसमें पाए जाते हैं यहां पर कई सारी नलिकाएं होती हैं इन नलिकाओं से यह पूरा परिसंचन तंतर बना होता है और इनी नलिकाओं के माध्यम से जो भी पोशक पदार्त हैं वो सभी एक अंग से दूसरे अंग तक संचरित होते हैं तो केवल यहां पर हम पोशक पदार्तों की बात नहीं करेंगे आपके लिए जो भी शरीर में अंग होते हैं जैसे आप ऑक्सीजन की बात करें हमारे शरीर में पोशक पदार्त होते हैं विटैमिन्स ग्लुकोज इन सब का जो संचरन होता है वो भी हम परिसंचन तंतर के मा तो दोस्तों यहां पर देखिए शरीर के विभिन अंगो में क्या हो रहा है विटैमिन ग्लूकोज और अन्य पोशव पदार्तों को यह पहुचाने का काम करता है यूरिक एसेड को उत्सरजी अंगो तक पहुचाने का काम होता है इसके द्वारा यहांपर हो कह सकते है तो यहां पर दोस्तों हमको पूरा पूरा यहां पर किलियर हो रहा है कि जो परिसंचरन तंत्र है वो एक काम के लिए नहीं है आपकी जित्रे भी शरीर में ट्रांसफर हो रहा है मतलब जो भी एक अंग से दूसरे अंग तक पोशक बदार्थ हो गया ऑक्सिजन हो गया हार्मो होते हैं इनको भी लक्षित करने का काम करता है इस प्रकार परिसंचन तंत्र पदार्तो गैसो एबम उसरजी तंत्र के पदार्तो हेतु सूविक्सित तंत्र है कैसा तंत्र है सूविक्सित तंत्र है परिसंचन तंत्र के अगर दोस्तों मैं कारी की बात करो तो दीखे सबसे important काम है इसका पोशक पदार्तों का परिवहन करना पोशक पदार्तों के परिवहन में glucose, vitamin, वसीय अमल आदी इन सभी को ये क्या करता है अवशोशित करके सरीर के विभिन अंगों में पहुचाता है नाइट्रोजन का परिवहन इसमें यूरिक अमल और यूरिया इन सभी को ये क्या करता है उत्सरजी अंगों तक पहुचाने का काम करता है ये सभी क्या होते है अप्शिष्ट सबसक्राइब क्छशिष्च बाख्च बाम दिए यह सब की ऑफशिष्ट पतार्थ होता है, निकलने वाले हार्मोन से और इनको लक्षित करने का काम करता है और जो भी इनके अंग होते हैं फेफणों से लिकालता है और उतको तक कोशिकाऊं तक पहुचाने का काम करता है दोस्तो परिसंचन तंतर के अगर हम बात करें तो देखे परिसंचन तंतर के दो प्रकार होता है एक होता है खुला परिसंचन तंतर दूसरा होता है बंद परिसंचन तंतर और दूसरा होता है बंद परिसंचन तंतर इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर हम खुला परिशंचन तंतर और बंद परिशंचन तंतर को कल बिलकुल अपने नेक्स्ट वीडियो में बिलकुल डीटेल से पढ़ने वाले हैं तो जो लोग चैनल पर नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लीजेगा और बात करते हैं परिशंचन तंतर के चार घटकों की तो देखे परिशंचन तंतर में जो चार एहम घटक हैं उनमें पहला है रुधीर दूसरा हिर्दय तीसरा रुधीर बाहिकाएं परिशंचन तंतर के एहम घटक होते हैं रुधीर परिशंचन तंतर की खोज विल्यम हारबे नहीं की थी तो इसको भी याद रखेगा और कल इसी वीडियो के आगे में एक और वीडियो लिख्या होंगा और इसी के नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं पूरा हम डिटेल से इस तेके आगे बाइब दयवेयो के बाइब के वाई अरफंग से लिए, के पीड़ियो js इङ याईब कर दोस्त व nova हैं